हाय, मेरा नाम Dr. Harish Grover है और मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जो आपके हाथ का दर्द पाँच मिनट में गायब कर सकता है, ठीक है। इससे पहले एक चीज़ मैं बता दूँ कि अगर आपके हाथ में दर्द यहाँ से होता हुआ इस तरीके से जाता है और हाथ के अंदर झंझनाहट है, टिंगलिंग रहती है, सुन हो जाता है आपका हाथ रात को खासकर या कोई चीज़ उठाने के बाद में, तो ये हो सकता है कि आपका जो नर्व है वो दब गया है सी फाइव सी सिक्स में से, जो कि नेक का पार्ट है। उस केस में जो नर्व कंप्रेशन हो जाता है और हाथ उस तरीके से काम नहीं कर पाता। आमतौर पर बहुत महीने लग जाते हैं, लेकिन मैं आपको एक बहुत फास्ट तरीका बताऊंगा जिससे आप घर पे खुद से ही करके इसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। All you need is this tape. ये डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा आपको मैं, डिटेल होगी इसमें, आपको पता लग जाएगी। उसमें से आपको इस तरीके के दो साइज़ के आपको टुकड़े लेने हैं, एक थोड़ा बड़ा होगा, एक इससे थोड़ा छोटा होगा। हम्म? आपको क्या करना है कि जो दो उंगलियां हैं, जो मिडिल फिंगर है और रिंग फिंगर है, इस तरीके से कवर करना है इसको, और इसको थोड़ा फोर्स लगा के पीछे मैक्सिमम बांध देना है। इसमें थोड़ा दर्द होगा पाँच मिनट के लिए आपको, क्योंकि हो सकता है स्ट्रेच की वजह से दर्द हो आपको। पकड़ लीजिए रंजना आगे से, हाँ यहाँ से पकड़ लीजिए, ठीक है। थोड़ा और दबाइए आगे से, थोड़ा और दबाइए, बस। तो जितना हो सकता है इसको मैक्सिमम पुश करना है आपने, एक दर्द के लेवल तक लेके जाना है, जहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो वहीं छोड़ना है आपने, ठीक है। ध्यान रखिए ये उंगली बराबर जॉइंट हो और घूमनी नहीं चाहिए। छोड़िए और इस तरीके से फिर से फिंगर खींच लीजिए, ऊपर से फिंगर पकड़ के फिंगर पकड़ लीजिए, फिंगर को पकड़ लीजिए रंजना, फिंगर को हाँ खींच लीजिए फिंगर को पकड़ के। तो इस तरीके से आपने इन दो फिंगर को बांध दिया, बांध देना है, ठीक है। छोड़ दीजिए। इस हाथ को मतलब यूज़ कर सकते हैं, मतलब आप नॉर्मल अपने काम कर सकते हैं, और आपको इसको बांध के रखना है हर रोज़ पैंतीस से चालीस मिनट तक, ठीक है। इससे फ़ायदा ये होगा कि जो नर्व है उस जो आती है वो टेक्निकली दब चुकी है, उसका नाम मीडियल नर्व है, तो वो पीछे से होके आती है। तो अगर आप इसको स्ट्रेच करेंगे, इस टेक्निक को बोलते हैं न्यूरल स्ट्रेच, तो ये एक पैसिव न्यूरल स्ट्रेच है, ठीक है। हर रोज़ करिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। Thank you so much.